हेलो फ्रेंज तो चलिए इस पट्टी पे एक और नया डिजाइन गेट पर्दा बनाना बताते हैं बहुत ही आसान तरीका है और कम उन में बन जाता है तो हम इसके लिए यहाँ पे पिंक कलर लिये हैं और यह लाइट ग्रीन है तो चलिए बनाना बताते हैं यहाँ पे हम उनको बांध लेंगे उनको बांध कर हम तीन डाल देंगे एक दो तीन यहाँ फंदे ले लेंगे एक दो तीन तीन फंदे ले ले लेंगे एक दो तीन और यहाँ हम फर्स्ट वाला छोर कर सेकेंड वाला में हम फिर से तीन फंदे ले लेंगे एक दो तीन तीन डाल देंगे एक दो तीन यहाँ फंदे ले लेंगे एक दो तीन फिर हम चैन ले लेंगे एक दो तीन यहाँ पर फंदे डाल देंगे दूसरी लाइन में एक दो तीन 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 ले लेंगे एक दो तीन फंदे डाल देंगे तीन फंदे एक दो तीन यहाँ पर हमने पिंक कलर की यह जो तीन तीन फंदो वाली डिजाइन है पाँच डाल दिये हैं एक दो तीन चार पाँच अब हम यहाँ पर चैन ले लेंगे यहाँ पर हम तीन चैन डाल देंगे एक दो तीन तीन चैन डाल कर इतनी बड़ी फंदे ले ले लेनी है और यहाँ पर हम एक यहाँ पर हम फंदे डाल देंगे एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नव दस दस फंदे डाल देंगे हम इससे बांध लेंगे हम इसमें चैन डाल देंगे एक दो तीन तीन चैन डाल कर फिर से इतनी बड़ी फंदे ले लेंगे और यहाँ पहला चैन छोड़ कर दूसरे चैन में हमें फंदे लेनी है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नव, दस यहाँ पहें दस फंदे डाल दिये हम इससे खोल लेंगे और इस तरीके से चारो तरफ फैला देंगे हम इससे बांध लेंगे यहाँ से हमें उनको ले लेना है एक, दो, तीन, तीन, चैन डाल देंगे फिर से इतनी बारी फंदे ले लेंगे, हमें गुली बनानी है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आट, 9 10 हम इसे बांध लेंगे बांध कर 3 चेन डाल देंगे 1, 2, 3 देखिए यहाँ पर पहले गुली दिये फिर ये फूल दिये फिर गुली दिये फिर हम इसमें फूल डालेंगे इतना ही बड़ा फंदा लेना है जितना बड़ा हम गुली का लेते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ हम 10 हम इसे खोल देंगे बांध देंगे नहीं यहाँ फिर से चारो तरफ फैलाकर उनको बांध लेंगे यहाँ पर यहाँ पर तीन चेन डाल देंगे एक, दो, तीन देखे तो हम इसकी पूरी डिजाइन इसी तरीके से बनाएंगे हम इसकी पूरी लरी बनाकर बताते हैं तो यहाँ पर हमने इस लरी को तयार कर लिये हैं और हमने यह जो गुली वाली डिजाइन है यह 13 गुली डाले हैं और यह फूल वाली है जो 12 डाले हैं तो हम इससे अब अटेज करेंगे पट्टी में यहाँ पर हम जहां से हमें अटेज करना है वहाँ पर हमने उन लगा लिये हैं पट्टी को बराबर में करके ऐसे करके और यहां से हमें अटेज करनी है तो इसे अटेज करेंगे हम यहां पर फंदे डालेंगे एक उनको हटा लेंगे दो तीन तीन डालेंगे एक दो तीन और यह एक लाइन छोड़ कर दूसरी लाइन में हम फंदे डालेंगे एक दो तीन तीन चेन डालेंगे एक दो तीन यहां फंदे डालेंगे एवाल लाइन छोड़ कर दूसरी लाइन में एक दो तीन तीन चेन डालेंगे एक दो तीन यहां एक लाइन छोड़ कर फिर से दूसरी लाइन में हम तीन फंदे डालेंगे एक दो तीन एक दो तीन तीन चेन दे दिए एक दो तीन यहां पर हमने देखिए एक दो तीन चार पांच यह तीन तीन फंदो वाली डिजाइन पांच डाल दिये हैं यहां से यहां तक अब हम फिर से यही वाली लड़ी बनाएंगे यहां पर हम तीन चेन लेंगे एक दो तीन और यह इतनी बड़ी फंदे लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस दस चैन ले लेंगे, बांदेंगे इससे, फिर तीन चैन देंगे इसमें, एक, दो, तीन, और इतनी बड़ी फंदे लेंगे, और यहाँ पे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस हम इसे बांद लेंगे, यहाँ पे हम बांद लेंगे इससे, बांद कर तीन चैन डाल देंगे, एक, दो, तीन, तो जैसे हमने यह बाली लायन लगा sociaux, वैसे हम यहाँ से, यहाँ तक लगाएंगे, लगा कर बताते हैं, तो हमने इस डिजाइन की दूसरी लरी भी बना ली है यहाँ पर हम पट्टी को डवल कर देंगे और इस लरी को इस तरीके से नाप लेंगे नाप कर हम यहाँ से फिर से फंदे डाल देंगे जैसे यहाँ पर बनाए है वो ऐसे यहाँ भी बनानी हमें तो हम बनाते हैं यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच यह पाँच वे लाइन पे हमें इसको बनाना है एक, दो, तीन, यहाँ पे फंदे डाल दिये हैं अब हम तीन चैन ले लेंगे एक, दो, तीन और यहाँ पे जैसे हमने यहाँ बनाए हैं और यहाँ बनाए हैं पाँच पाँच फंदों की डिजाइन वैसे हम यहाँ भी बना लेंगे तो बना कर बताते हैं यहाँ पे हमने यह लाइन भी बना लिये हैं तो हम इसे आप पलाट लेंगे पलाट कर और यहां पर यहां चैन दे देंगे एक दो दो चैन दे कर और यहां हम इसे बांध देंगे यह बंध गया अब हम तीन चैन दे देंगे एक दो तीन और यहां तीन भन दे एक दो तीन तीन चैन, एक दो, एक दो तीन और यहां तीन फंदे, एक दो तीन यहां तीन चैन, एक दो तीन तीन फंदे, एक, दो, तीन, तीन चैन, एक, दो, तीन यहाँ फंदे डाल देंगे, एक, दो, तीन हमने यहाँ से यहाँ तक बना लिए अब यहाँ पे हम चैन दे देंगे, एक, दो, तीन तीन चैन देकर यह वाली गुल्ली बना लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, बांद लेंगे इससे, बांद कर तीन चैन दे देंगे, एक, दो, तीन और यहाँ इतनी बरी फंदे लेकर, दस फंदे डाल देंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, इससे हम चारो तरफ फैला देंगे, फैला कर बांद लेंगे, जैसे हमने उस लरी में बनाए है, वैसे इसमें भी बनानी है, तो हम इसी तरीके से, इस डिजाइन को पूरा कमपलेट कर लेंगे, और ये वाली जो डिजाइन है, घट कर एक पे आ जाएगा, तो हम इसकी अब पूरी डिजाइन बना कर बताते हैं सेम ही डिजाइन है सबका एक जैसे बनाना है तो हम इसकी पूरी लरी बना कर बताते हैं तो यहाँ पर हमने यह चार लाइने लगा लिए हैं यहाँ से यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक चार लाइन लगा दिये हैं अब हमें इसके लरी लगानी है यहाँ पर अभी डिजाइन की एक घर बाकी है इसी में हम बनाएंगे तो यहाँ पर हमने यह वाली डिजाइन और यह वाली डिजाइन दोनों को कम्पलीट कर लिये हैं बस हमें अब इसमें लरी गिरानी हैं एक यहाँ गिरेगा और एक यहाँ और एक यहाँ पर तो हम इस तीनों जगAbide पर लरी गिराएंगे इसके लिए हमें यहाँ पर फंदे लेनी है हम चैन डाल देंगे एक, दो, तीन, चार चार चैन देकर तीन फंदे ले लेंगे तीन, अब हम यहाँ से यहाँ बीच में हमें लरी गिरानी है तो हम बीच में इसे बान देंगे और चैन देंगे एक, दो, तीन, चार, पांच पांच चैन देकर और इतनी बड़ी फंदे ले लेंगे यहाँ पर इतनी बड़ी फंदे ले लेंगे यहाँ से दस फंदे डालेंगे हम एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, इसे बांध लेंगे यहाँ तीन चैन देंगे एक, दो, तीन और यहाँ इतनी बड़ी फंदे ले लेंगे और एक चैन छोड़कर पिछले चैन से हमें फंदे दस लेनी है तो हम दस फंदे लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस अब हम इसे चारो तरफ फैला देंगे फैला कर हम इसमें बीच से चैन लेंगे एक, दो, तीन, तीन चैन लेकर फिर से हमें गुली बनानी है जैसे हमने यहाँ पे बनाए हैं तो हम इसकी पूरी लरी बनाकर बताते हैं तो हमने यहाँ पे अब पूरी डिजाइन बना ली हैं अब हम इसमें लटकन लगा देंगे यहाँ पे इस तरह की पॉम-पॉम लेकर लगा देंगे यहाँ पे हम इसे बांध देंगे बच्चे हुए उनको काट लेंगे यहां से तो यहां पर देखिए ऐसे हमें तीनों लड़ी में लगा लेनी है लटकन तो हम पूरा में लगा कर बताते हैं तो यहां पर हमने यह तीनों लड़ी की पॉम पॉम लगा लिये हैं देखिए